इस संसार में आपका सबसे बड़ा शत्रू कौन है यह प्रश्ण किसी से भी पूछ लीज़े प्रत्तिक व्यक्ति के पास किसी ना किसी का नाम तो अवश्यो होगा जिसे वो अपना शत्रू मानता है चलिए आपको वास्तविक्ता ज्याद करवाता है इस संसार में आपका सबसे बड़ा शत्रू कोई और व्यक्ति नहीं है आपका सबसे बड़ा शत्रू है भाव वो भाव जो और कहीं नहीं आप ही के बीतर बसते हैं यह भाव आपको नश्ट कर सकते हैं आपको दुखी कर सकते हैं भाव जैसे एहंका लू क्रू मू आपके पतन का कारण बन सकते हैं एहंका किसी और को तुछ समझने पर विवश कर देता है मू आपको व्यकुल कर देता है लो आपकी कामनाय बढ़ाता है और क्रूत जिसके अगनी सर्व प्रथम आप ही को जलाती है अब जैसे हम किसी और शत्रू के लिए सूचते हैं इस शत्रू के लिए क्या कैसे इस शत् पराज़त करें जब आप ऑफी के बीतर बस्ते हैं कि क्या है कोई एस अस्तर आवश्य हैं और इस अस्तर का नाम है संतुष्टी यहीं संतुष्टी है जो आपके मन को शांत रखेगे यही संतुष्टी है जो आपको जीवन में सुख और आनद के सागर तक ले जाएगे इसलिए जीवन में सदय वसंतुष्ट रही है जो है उसमें आनद जूड़ी है जीवन और भी सुखी होगा राथे राथे इसलिए जीवन में सुख और दो आनद के सागर आनद के सागर दो कि जीवन में सागर रही है